हेलो दोस्तों, इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच ये टी ट्वेंटी का फोर्थ मैच है। इस मैच में ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की बेस्ट टीम बनाने वाले हैं। इस मैच में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से तीन से चार बड़े प्लेयर नहीं खेलेंगे, तो उनकी जगह पे कौन-कौन से प्लेयर खेल सकते हैं, उनकी बैटिंग ऑर्डर क्या रहेंगे और किस तरह का परफॉर्म आ सकता है, अपने टीम में रखें या नहीं रखें, वही आज के मैच का इम्पोर्टेंट प्लेयर अक्षर पटेल, अरुण हार्डी, बीएमसी डॉर्मेट और बेहरा डराफ जैसे प्लेयर हो सकते हैं। जिस तरह से पिछले मैच में चार ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बताया था और एक तरफा चारों के चारों परफॉर्म कर गए, चारों लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर थे और यही रीज़न है कि स्मॉल लीग तो एक तरफा जैकपॉट बना ही और मिनी ग्रैंड लीग भी स्मॉल लीग के टीम से ही हो गया, जबकि ग्रैंड लीग में भी अच्छा खासा रैंक आया था। तो आज के मैच में भी ग्रैंड लीग की टीम बनाने के लिए पांच ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी और तीन लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर बताऊंगा, जिनका सिलेक्शन काफ़ी लो रहेगा, जिसको अपने टीम में ट्राई करते हो तो आपकी टीम ज़रूर रैंक करेगी। जबकि तीन लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर को अपने स्मॉल लीग के टीम में भी रखने वाला हूं और फिर से स्मॉल लीग को जैकपॉट बना कर दूंगा। ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बनाते हो तो फिर से पांच फिक्स प्लेयर बताऊंगा जिनका अच्छा खासा परफॉर्म आएगा, जिसको आप कॉमन बनाकर बाकी प्लेयर को रोटेट करके आप ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। क्या पिच रिपोर्ट रहेंगे, आज का पिच रिपोर्ट इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि कैप्टन वाइस कैप्टन का डिसाइड आप पिच रिपोर्ट से ही कर सकते हैं। दोनों टीम का कंपेयर क्या रहेगा, किस टीम से ज़्यादा प्लेयर को पिक कर सकते हैं, तो इसलिए वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा। शुरू से अंत तक वीडियो को ज़रूर देखना और वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना। और अभी तक जो लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहे।
जो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है वो है मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करना, क्योंकि टॉस के बाद कोई भी न्यूज़ अपडेट आते हैं वो तो बताया ही जाता है। साथ में फाइनल ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगी, तो आसानी से आप ज्वाइन हो जाना। डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में टेलीग्राम का लिंक है, जाओ जल्दी से ज्वाइन कर लेना मेरा टेलीग्राम। वीडियो स्टार्ट करते हैं। पिच रिपोर्ट की बात करें तो Shaheed Veer Narayan Singh international cricket ground पे ये मैच खेला जाएगा और इस ग्राउंड पे ऑस्ट्रेलिया एक भी मैच नहीं खेले हैं, जबकि इंडिया के भी कई सारे प्लेयर इस ग्राउंड पे मैच नहीं खेले। इस ग्राउंड पे आईपीएल के कई सारे मैच खेले गए हैं, तो कुछ प्लेयर का है इस ग्राउंड पे परफॉर्म, तो वो मैं डायरेक्ट टीम पे ही बता दूंगा। वैसे दोनों टीम के प्लेयर का अगेंस्ट भी उतना ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए सीधा टीम पे ही चलते हैं। वैसे हेड टू हेड तो मालूम ही है कि लास्ट के जो पाँच साल में चौदह मैच खेले गए हैं, सात मैच को इंडिया और छः मैच को ऑस्ट्रेलिया विन किए हैं। इस सीरीज में भी इंडिया दो और ऑस्ट्रेलिया एक मैच को विन किए हैं, तो दो एक से अभी चल रहा है गेम। बाकी अगला मैच इंडिया एक भी विन करते हैं तो ये सीरीज को ही विन कर जाएंगे। बिना टाइम वेस्ट किए सीधा टीम पे आ जाते हैं, क्योंकि इस ग्राउंड पे एक तो ज़्यादा मैच नहीं खेले गए हैं, ऑस्ट्रेलिया एक भी मैच नहीं खेले हैं, जबकि इंडिया की तरफ से भी प्लेयर का एक्सपीरियंस नहीं है इस ग्राउंड पे। कुछ प्लेयर हैं जो आईपीएल के मैच खेले हैं, तो उसका मैं टीम पे ही कंडीशन बता दूंगा। इंडिया के लगभग सारे प्लेयर सेम ही खेलने वाले हैं, प्लेइंग इलेवन सेम रहेंगे। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ज़्यादातर प्लेयर का इस मैच में चेंजिंग देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे जोश इंग्लिश थे तो इस मैच में नहीं खेलेंगे, उनकी जगह पे फिलिप आ गए हैं।
और Josh Inglis first down batting करते थे, वो भी ओपनर ही थे और फिलिप भी ओपनर है, लेकिन इनकी तरफ से टीम हेड ओपनिंग करते हैं जो कि आपको दिख रहा है और इस मैच में भी खेलते हुए दिखेंगे। और साथ में हार्डी आ गए हैं, तो पिछले मैच में ओपनिंग भी किए थे, तो अगर ये दो ओपनिंग करते हैं तो आपको फिलिप जो है वो फर्स्ट डाउन ही दिखेंगे। वैसे ये सेम जायसवाल के ही जैसा प्लेयर है, हिटिंग करते हैं और अक्सर रन बना जाते हैं। तो एक तो पहला मैच खेल रहा है, सिलेक्शन काफ़ी लो रहने वाला है, तो ग्रैंड लीग का ऐसे ही ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बन जाते हैं। उसी तरह आपको सेकेंड डाउन, जैसे कि यहाँ पे आपको मैक्सवेल और मार्क स्टोइनिस दो प्लेयर यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से चेंज देखने को मिलेगा, जिसमें आपको एक बैटिंग सेक्शन से बीएमसी डॉर्मेट आपको देखेंगे और ये भी आपको सेकेंड डाउन, जैसे Surya Kumar second down batting करते हैं उसी तरह आपको ये भी दिखेंगे। और ये भी कंसिस्टेंट प्लेयर हैं टी ट्वेंटी के, बड़े बड़े और शतक भी जड़ देते हैं। तो आप जितना फेवर सूर्या कुमार को दे रहे हो, तो वैसे सूर्या कुमार के जैसा प्लेयर तो है नहीं, लेकिन आप ग्रैंड लीग की टीम बनाते हो, अच्छे प्लेयर हैं तो आप ट्राई कर सकते हो। वैसे सिलेक्शन इनका भी लो रहेगा, तो ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी इस मैच में आपको बहुत सारा मिलेगा, तो इसलिए मैं फिक्स प्लेयर बताने वाला हूं, उसको ज़रूर समझ लेना। जो पांच फिक्स प्लेयर दूंगा तो उनको आप कॉमन बनाकर बाकी प्लेयर को रोटेट ही करना होगा। तो आपको दो प्लेयर वैसे ही रिस्की मिल जाएगा ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। और उसी तरह आ जाते हैं सीधा टीम पे और टीम बनाते हैं, वहीं पे चर्चा कर देते हैं। उससे पहले मैं आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बता देता हूं। तो मैं बीएमसी डॉर्मेट को रखता हूं, अगर डॉर्मेट नहीं खेलते हैं तो फिलिप को रखूँगा। वैसे डॉर्मेट भी खेल लेंगे इस मैच में, तो ये रहेंगे साथ में गायकवाड़ और ये जो है जायसवाल तो रहेंगे ही। और इस मैच में फिर से तिलक वर्मा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। जिस तरह से पिछले मैच में हमने कहा था कि टॉप ऑर्डर अगर इंडिया के क्लैश करते हैं तो इनकी बैटिंग आएगी और ये परफॉर्म भी करेगा। इस मैच में भी इनकी बैटिंग आ जाएगी, खासकर इंडिया पहले बैटिंग करते हैं तो बैटिंग का तो उम्मीद कर ही सकते हो। तो दो प्लेयर हो गए और तीसरा प्लेयर हार्डी को रख लेता हूं। वैसे हार्डी पिछले मैच में बॉलिंग भी किए थे, इस मैच में भी बॉलिंग करेंगे क्योंकि इनका मैक्सवेल और मार्क स्टोइनिस दोनों नहीं खेलने वाले हैं, तो बैकअप बॉलर है नहीं। वैसे हार्डी को परफेक्ट बॉलिंग लाइनअप में ही खिलाया गया था, तो हार्डी रहेंगे। साथ में आपको बॉलिंग सेक्शन में साथ में बॉलिंग सेक्शन में बेहरा ड्राफ को मैं रखने वाला हूं और साथ में अवेश खान फिर से इस मैच के ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहेंगे। तो चार प्लेयर हो गए और इस मैच के इलिस रहेंगे। तो ये मेरे पांच प्लेयर जो कि ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हैं, जिनको आप ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, इनका अच्छा खासा परफॉर्म आ सकता है। और यहाँ पे हार्डी ओपनिंग करते हैं, बॉलिंग भी करते हैं, तो आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। वैसे अब देखा जाए तो टीम हेड भी बॉलिंग करते हैं पार्ट टाइम, लेकिन इनका कुछ फिक्स नहीं रहता है। उसी तरह तिलक वर्मा भी ऑफ ब्रेक बॉलर हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कई सारे लेफ्ट हैंडर बैट्समैन हैं, तो इंडिया की तरफ से कोई ऑफ ब्रेक बॉलर नहीं है। अगर मौका मिलता है तो तिलक वर्मा को बॉलिंग कराने का भी मौका मिल जाएगा और विकेट भी निकाल लेते हैं, तो आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो।
बाकी रिंकू सिंह इस ग्राउंड पे चार मैच खेले हैं, इनका 28 का एवरेज है। बैटिंग ऑर्डर काफ़ी डाउन रहता है, अगर इंडिया के टॉप ऑर्डर क्लैश करते हैं तभी इनकी बैटिंग आएगी, लेकिन अभी तक एक ही मैच में बैटिंग आई है, वो भी प्रमोट तिलक वर्मा से कर दिया गया था, इसलिए इनकी परफॉर्म आ गई, नहीं तो इनकी बैटिंग आनी मुश्किल रहती है। वैसे पहले बैटिंग में आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। अगर फिक्स प्लेयर की बात करूं जिसको आप कॉमन बनाकर बाकी प्लेयर को रोटेट कर सकते हो, तो वैसे देखा जाए हार्डी है, अगर मैथ्यू शॉर्ट खेलते हैं तो फिर ये ओपनिंग करेंगे और जो फ्लिप है विकेट कीपर में वो फर्स्ट डाउन बैटिंग करेंगे। उस कंडीशन में हार्डी का बैटिंग ऑर्डर काफ़ी डाउन हो जाएगा, तो आप इनको फिक्स प्लेयर से ड्रॉप कर सकते हो। इनकी जगह पर आप किसी और बैट्समैन को ट्राई कर सकते हो, जैसे कि तिलक वर्मा है, तिलक वर्मा को ट्राई कर सकते हो, या आप फिलिप को अपनी टीम में रख सकते हो। तो फिलहाल हार्डी को रखा हूँ, मैथ्यू शॉर्ट पहले मैच में पिछले मैच में नहीं खेले थे तो इसलिए मैं इनको रखा हूँ। नहीं खेलते हैं तो फिर हार्डी ही खेलेंगे ओपनिंग में, लेकिन मैथ्यू शॉर्ट खेलेंगे तो इनका कोई संभावना ही ओपनिंग का नहीं बनता है। कंडीशन रहेगा ड्रॉप कर देना, शॉर्ट खेलते हैं, जबकि हार्डी खेलते हैं तो ये ऐसे ही ड्रॉप हो जाएगा। तो इसलिए मैं पाँच ही प्लेयर फिक्स बताया था, तो ये मेरे पाँच फिक्स प्लेयर रहेंगे। तो अब आ जाते हैं स्मॉल लीग के टीम में। स्मॉल लीग में फिलिप को अपने टीम में रखा हूँ। वैसे ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करते हैं तो मैथ्यू वेड ही सेफ रहेंगे, फिर ये रिस्की हो जाएंगे। तो फिलहाल मैं रखा हूँ, चेस करते हैं तो अच्छे रहेंगे, क्योंकि कभी-कभी होता है टॉप ऑर्डर क्लैश कर जाए। वैसे इस ग्राउंड पे स्पिनर को ज़्यादा हेल्प है, तो आप यहाँ पे जायसवाल को भी ट्राई कर सकते हो तिलक वर्मा की जगह पे, कि हो सकता है कि पेसर को अगर स्टार्टिंग में विकेट ना मिले तो फिर दोनों ओपनर जो है स्टार्टिंग में ही अच्छा खासा रन ठोक देंगे, क्योंकि जायसवाल बहुत ही तेज़ खेलते हैं। तो इसलिए सेफली तिलक वर्मा की जगह पे आप जायसवाल और गायकवाड़ साथ में सूर्या कुमार तीनों प्लेयर आपके टीम में रहेंगे, ज़्यादा बेस्ट रहेंगे। वैसे इस मैच में शॉर्ट नहीं खेलते हैं, शॉर्ट ओपनिंग करते हैं और ऑफ ब्रेक बॉलर हैं, तो इंडिया की तरफ से कई सारे लेफ्ट हैंडर हैं तो बॉल भी करें। बीएमसी गर्थ को आप ट्राई कर सकते हो और अच्छे प्लेयर रहेंगे। और सेम लॉजिक लगाना कि इनकी तरफ से ओपनिंग जो प्लेयर करेंगे उनको आप ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि इस ग्राउंड पे स्पिनर को ज़्यादा हेल्प रहता है। स्टार्टिंग में पेसर को विकेट ना मिले तो फिर जब तक स्पिनर आएंगे पावर प्ले के बाद तब तक ओपनर अच्छा खासा रन बना देंगे। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखना, जो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है, जो टीम चेस करेंगे उसका टॉप फोर या टॉप फोर में तीन प्लेयर को जरूर ट्राई करना, क्योंकि टॉप फोर में यहाँ पे इस ग्राउंड पे जो लास्ट के कुछ मैच खेले गए हैं तो चेस करने वाले टीम ही मैच को विन कर जाते हैं। तो इसलिए टॉप ऑर्डर को रख लेना, क्योंकि चेस करना यहाँ पे आसानी रहता है और जो टीम चेस करेंगे तो उनका टॉप ऑर्डर आपके टीम में रहेंगे, बहुत सारे लोग ड्रॉप करेंगे। तो इसलिए हमने यहाँ पे कन्फ्यूजन में दोनों को रखा है। और जिसमें अगर जो नहीं खेलेंगे, अगर दोनों खेलते हैं तो यहाँ पे हार्डी की जगह पे आप गर्थ को ट्राई कर सकते हो, या सेफली आप कोई बॉलर को ट्राई कर लेना, क्योंकि फिर उस कंडीशन में बैटिंग आना इनका मुश्किल रहेगा, काफ़ी बैटिंग डाउन हो जाएगी।
उसी तरह अक्षर पटेल को आप सेकेंड इनिंग में ड्रॉप कर देना जब इंडिया चेस करेंगे और पहले बैटिंग करते हैं तो बैटिंग का उम्मीद कर सकते हो, तो उस कंडीशन में अक्षर पटेल को ट्राई करना। लेकिन स्मॉल लीग के लिए थोड़ा रिस्की है, तो इनकी जगह पे आप सेफली अवेश खान को ट्राई कर सकते हो, या मैं आपको टीम का प्रीव्यू ही दिखा देता हूँ क्योंकि ज़्यादा टीम में रिस्क लेना भी सेफ नहीं होता है। यहाँ पर बहुत सारे लोगों का पैसा लगा होता है और इस ग्राउंड पर अवेश खान सबसे ज़्यादा मैच खेले हैं, पाँच मैच, जिसमें इनका नौ विकेट है, तो इसलिए अक्सर इनको विकेट इस ग्राउंड पर मिलते हैं। आईपीएल की बात कर रहा हूँ। वही रिंकू सिंह का इस ग्राउंड पे 28 का एवरेज है, चार मैच खेले हैं, जबकि यहाँ पे गायकवाड़ का भी ठीक ठाक रहता है। गायकवाड़ सेकंड में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं। तो फिलहाल ये मेरी स्मॉल लीग की इनिशियल टीम है, जिसमें अगर मैथ्यू शॉर्ट खेलते हैं, कैप्टन मेरा मैथ्यू शॉर्ट रहेंगे। वही वाइस कैप्टन की बात करें तो फिर से मैं सूर्या कुमार को ही बनाने वाला हूं, क्योंकि गायकवाड़ इस मैच में शतक लगा दे तो उतना मुश्किल रहेगा, क्योंकि रिचर्डसन और इनकी जगह पे बहरा ड्राफ काफ़ी अटैकिंग बॉलिंग है, तो हो सके कि इनका विकेट लेकर चले जाए, तो इसलिए मैं गायकवाड़ को वाइस कैप्टन नहीं बना रहा हूं। तो ये दोनों को कैप्टन स्मॉल लीग में बना सकते हो। तो ये स्मॉल लीग की इनिशियल टीम है जिससे आप टीम ज्वाइन कर सकते हो। ग्रैंड लीग की बात करें तो थोड़ा यूनिक बनाया हूँ, वैसे उतना ज़्यादा यूनिक तो नहीं है और एक टीम में आप ज़्यादा यूनिक टीम बना भी नहीं सकते, तो आप अलग अलग टीम बनाओगे तो आप बाकी प्लेयर को रोटेट कर सकते हो और थोड़ा यूनिक ग्रैंड लीग में करना ही होता है, कुछ रिस्क भी लेने होते हैं और बहुत बड़ा रिस्क है गायकवाड़ पे। और गायकवाड़ सेकेंड में जैसे इंडिया चेस करते हैं तो आप ड्रॉप कर सकते हो। वैसे जायसवाल का इस मैच में परफॉर्म आ सकता है। साथ में आप ईशान किशन को ड्रॉप करके आप अक्षर पटेल को यहाँ पर ट्राई कर लेना, जैसा कि मैं टीम बनाकर ही दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं ईशान किशन को ड्रॉप करके सीधा अक्षर पटेल पे आ गया हूँ और यहाँ पे जो कैप्टन वाइस कैप्टन ही काफ़ी यूनिक बनाना पड़ेगा। इंडिया पहले बैटिंग करते हैं तो आप सीधा अक्षर पटेल को कैप्टन बना सकते हो। इंडिया पहले बैटिंग करेंगे, बैटिंग आएंगे तो ये हिटिंग भी करते हैं, आसानी से छक्का लगा देते हैं, चौका लगा देते हैं, तो ये अगर चालीस पचास रन बना देते हैं और बॉलिंग करते हैं तो बॉलर से कभी भी उम्मीद किया जा सकता है एक से दो विकेट का, तो फिर कैप्टन बन जाएंगे जो कि यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। वही अगर वाई डिफरेंशियल वाइस कैप्टन की बात करें तो आप अवेश खान को, बिश्नोई को, साथ में रिचर्डसन को वाइस कैप्टन बना सकते हो मेगा ग्रैंड लीग में। वही साथ में आप हार्डी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। कब? जब मैथ्यू शॉर्ट नहीं खेलते हैं तो फिर आप हार्डी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। तो ये ग्रैंड लीग की फर्स्ट टीम है जो कि इनिशियल टीम है। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग से आप टीम ज्वाइन कर सकते हो। बाकी फाइनल के लिए आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। फाइनल टीम के लिए आपको टेलीग्राम मेरा जरूर ज्वाइन करना है, जो कि डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिलेगा, वहां से सीधा आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। टॉस के बाद फाइनल पिच रिपोर्ट आती है, वो तो बताया ही जाता है और उसी के हिसाब से फाइनल टीम भी बनती है, तो इसलिए आपको final grand league small league की टीम टेलीग्राम पे ही मिलेगा, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। वीडियो को लाइक कमेंट कर देना। Okay, thank you.